Hello everyone, welcome to Ravi Aditi classes. Friends, आज का हमारा जो ये वीडियो टॉपिक है ना, इसमें हम कवर करेंगे लास्ट 11 मंथ्स के current affairs. तो आपके मैं 11 मंथ्स के जो इंपॉर्टेंट current affairs है वो यहाँ पे आपको कवर कराने वाली हूँ। इसमें हम डिस्कस करेंगे टॉप 125 एमसीक्यूज़ को। जो एमसीक्यूज़ होंगे आने वाले जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं, सभी एग्जाम्स को ध्यान में रखते हुए हमने सभी एमसीक्यूज़ को यहाँ पे सिलेक्ट किया है। तो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन है, आप अपने सभी current affairs को यहाँ से रिवाइज कर सकते हैं। तो आइए फ्रेंड्स, आज का जो इंपॉर्टेंट सेशन है इसे शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, देखिए, who has won women singles title of the French Open 2024? तो फ्रेंच ओपन जो भी टूर्नामेंट हुआ, देखिए ये एक ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट है जिसमें महिला एकल खिताब जीता है ईगा स्वेटेक ने। सो पोलैंड की प्लेयर हैं ईगा स्वेटेक, जिन्होंने जीता है फ्रेंच ओपन में women singles title. French Open में ही देखिए मेन सिंगल्स भी याद रखना है, जिसके विनर हैं स्पेन के कार्लोस एल्कराज। अगला क्वेश्चन है, New Zealand defeated which country to win women's T twenty cricket world cup 2024? तो न्यूजीलैंड ने जो है किस देश को हराकर महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप 2024 जीता? तो न्यूजीलैंड ने देखिए हराया किस टीम को है? साउथ अफ्रीका को। इस बार जो women's T twenty world cup हुआ था उसका था नाइन्थ एडिशन, जिसे होस्ट किया था यूएई कंट्री ने। मोस्ट रन्स बनाए लॉरा वोल्वार्ट, मोस्ट विकेट्स लिए एमिलिया केर ने। टेन टीम्स ने पार्टिसिपेट किया था और मैचेस कितने हुए थे देखिए 23 मैचेस हुए थे। अगला question, where was the eighth edition of the India Kazakhstan joint military exercise Kazind held? Kazind जो एक्सरसाइज है ये किस किस के बीच में हुई? India Kazakhstan. Addition कौन सा हुआ? याद रखिएगा एट्थ एडिशन। अब यहाँ पूछा है कहाँ पे आयोजित की गई, तो ये अभ्यास हुआ था कहाँ पे? औली। औली जगह लोकेटेड है उत्तराखंड स्टेट में, जहाँ इस बार ये एक्सरसाइज हुई है। इंडियन आर्मी को इस बार रिप्रेजेंट किया है कुमाऊं रेजिमेंट बटालियन ने। इंडिया कजाकिस्तान के बीच में पहली बार एक्सरसाइज कब शुरू हुई थी? ये 2016 में। अगला क्वेश्चन है, which mission has been launched to promote cruise tourism in India? India में क्रूज पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए कौन सा मिशन शुरू किया गया है? मिशन का नाम रखा है cruise Bharat mission. Cruise Bharat mission जो है इसे लॉन्च किया है port shipping waterways minister Sarbananda Sonowal ने। कहाँ पे? मुंबई पोर्ट से। ये जो मिशन शुरू किया गया है इसका मेन उद्देश्य क्या है कि इंडिया का जो पोटेंशियल है ग्लोबल हब बनना क्रूज टूरिज्म में, तो उसी पोटेंशियल को बढ़ाना। और इसमें एक टारगेट भी रखा है कि हम 2029 तक जो क्रूजेज़ है ना उनकी संख्या को डबल कर देंगे, तो दो गुना करने का जो है इसमें टारगेट रखा गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वर्ल्ड यूथ स्किल्स डे ये कब सेलिब्रेट किया गया? सो बात करें यहाँ पे विश्व युवा कौशल दिवस की, तो फ्रेंड्स ये मनाया गया है कब? 15 जुलाई को। इस दिन की बात करें तो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने इस दिन को प्रोक्लेम किया था नवंबर 2014 में। एंड देखिए इस बार की थीम है youth skills for peace and development. अगला क्वेश्चन है, which state government has implemented a राज्य विशिष्ट scheme to stop stubble burning. पराली जलाने पर रोक लगाने के लिए किस राज्य सरकार ने राज्य विशिष्ट योजना लागू की है? तो इस योजना को फ्रेंड्स लागू किया है किसने? हरियाणा गवर्नमेंट ने। ये जो स्कीम शुरू की गई है ना, इसमें फार्मर्स को देखिए फाइनेंशियली मदद की जाएगी, जो भी उनका क्रॉप का रेजिड्यू बच जाता है, जो अवशेष बच जाता है उसके प्रबंधन के लिए। ऑल्सो इसमें जो पंचायत है उनको जीरो बर्निंग का टारगेट भी जो है उनको स्थापित किया जाएगा, मतलब वो जीरो बर्निंग टारगेट सेटअप करेंगी सभी पंचायत। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गीतानास नौसेदा किस कंट्री के प्रेसिडेंट के रूप में इन्होंने अभी शपथ ली? तो इन्होंने शपथ ली है लिथुआनिया कंट्री के प्रेसिडेंट के रूप में पाँच साल के कार्यकाल के लिए। लिथुआनिया जो कंट्री है यहाँ की फ्रेंड्स कैपिटल है विल्नियस, यहाँ पे करेंसी है यूरो। एंड प्रेसिडेंट कौन अपॉइंट हुए हैं? Gitanas Nauseda. Next question, who announced the launch of alien habitable world observatory hunting telescope? तो देखिए ये जो टेलीस्कोप है ना, इसे लॉन्च किया है किसने? नासा ने जो है इस टेलीस्कोप को लॉन्च किया है। तो याद रखिएगा इस टेलीस्कोप को देखिए किसने इसको लॉन्च किया है और नासा ने जो है इसके लॉन्च की घोषणा की है। अब इस टेलीस्कोप से नासा का क्या उद्देश्य है इसे लॉन्च करने का? तो इसका मेन पर्पस क्या है कि जो भी देखिए आइडेंटिफाई करना the numerous form of biosignatures जो कि रिलीज़ होते हैं by living things, living things के द्वारा जो भी जैव चिन्ह है उनके जो असंख्य रूप हैं उनकी पहचान करना। नासा का फुल नेम है national aeronautics and space administration. Formation हुई थी इसकी 29 जुलाई 1958 को, हेडक्वार्टर है इसका वॉशिंगटन डीसी में। Next question, which state has declared the indigenous cow as a Rajya Mata? किस राज्य ने देसी गाय जो है उन्हें राज्य माता घोषित किया है? तो ये डिक्लेयर किया है किसने? महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने। अब इनको जो राज्य माता देखिए घोषित किया गया है ना, ये क्यों किया गया है? जो काउज हैं उनके वेलफेयर के लिए, उनके कल्याण के लिए इनको राज्य माता घोषित किया गया। ऑल्सो महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर जो हैं एकनाथ शिंदे, उन्होंने एक सब्सिडी स्कीम की भी अनाउंसमेंट करी है जिसमें गौशाला को काउस की देखभाल के लिए, उनके पालन के लिए फिफ्टी रुपीज़ पर डे उनको दिए जाएंगे।
Next, what is the name of the fund that the government will launch to support agriculture startups and entrepreneurs? जो भी एग्रीप्रेन्योर्स हैं, यानी जो कृषि उद्यमी हैं, जो भी कृषि स्टार्टअप है, उनको समर्थन देने के लिए सरकार ने जिस फंड को शुरू किया है उस फंड को क्या नाम दिया है? तो इसे नाम रखा है एग्रीश्योर। ये जो फंड है, जितने भी नए नए स्टार्टअप लेके शुरू हो रही हैं एग्रीकल्चर के फील्ड में, जो नए एंटरप्रेन्योर्स आ रही हैं, उन सभी को इक्विटी और डेप्ट जो ऋण निवेश है उसको देके उनको समर्थन करना इसका जो है मेन उद्देश्य है फंड का। अगला question, who has authored the biography? Biography का नाम है रतन टाटा अ लाइफ। ये रतन टाटा जी के जीवन के ऊपर उनकी बुक लिखी गई है और इसको लिखा है किसने? थॉमस मैथ्यू इसके जो हैं वो ऑथर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक्सिस बैंक जो है इसके तीन सालों के लिए एमडी और सीईओ कौन रीअपॉइंट हुए, मतलब इन्हें पुनः से नियुक्त किया गया है देखिए तीन सालों के लिए, एंड इनका नाम है अमिताभ चौधरी। फ्रेंड्स, यहाँ थोड़ा एक्सिस बैंक की बात करें तो एक्सिस बैंक की स्थापना देखिए 1993 में हुई थी। हेडक्वार्टर इसका मुंबई में है एंड इसके चेयरमैन है राकेश मखीजा। अगला question, government has decided to observe which date every year as a संविधान हत्या दिवस। तो सरकार ने हर वर्ष देखिए कौन सी तारीख है जिसको संविधान हत्या दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया है, तो डेट याद रखिएगा जो कि है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जून। पच्चीस जून का दिन इसलिए चुना गया क्योंकि इस दिन ना हमारे देश में इमरजेंसी लागू की थी। इंदिरा गांधी जी ने नेशनल इमरजेंसी इस दिन 1975 में जो है डिक्लेयर की थी, जो कब एंड हुई थी? ट्वेंटी फर्स्ट मार्च 1977 में। ऑफिशियली इसे इशू किया प्रेसिडेंट फ़खरुद्दीन अली अहमद ने। इशू किया गया था किस आर्टिकल के तहत? तो ये इमरजेंसी नेशनल इमरजेंसी है ना, इसको इशू किया गया था अंडर दी आर्टिकल 352। ठीक है, तो याद रखेंगे संविधान हत्या दिवस किस दिन जो है ये मनाया जाएगा? 25 जून को। अगला क्वेश्चन है, which state government has launched IT Saksham Yuva scheme 2024। So youth जो है, जो युवा पीढ़ी है, जो हमारी अगली जनरेशन है देखिए यूथ वाली, उनको जॉब्स प्रोवाइड करने का टारगेट इसमें रखा गया है और इसे शुरू किया है हरियाणा गवर्नमेंट ने। तो जो भी ग्रेजुएट्स हो गए, पोस्ट ग्रेजुएट एप्लीकेंट्स हैं जो IT background से आती हैं, उनको एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करना जो है इसका मेन पर्पज़ है स्कीम का। Next question, international translation day कब सेलिब्रेट किया गया है? अंतर्राष्ट्रीय अनुवाद दिवस ये मनाया गया है फ्रेंड्स कब? थर्टी सितंबर को। इस दिन की जो है, इस दिन को स्थापित किया था इंटरनेशनल फेडरेशन ऑफ ट्रांसलेटर्स ने and the theme is translation and art worth protecting. ठीक है फ्रेंड्स, तो इसकी थीम याद रखिएगा, ये एग्जाम में आ सकती है।
Next, which edition of the Singapore India maritime bilateral exercise SIMBEX, SIMBEX exercise कहाँ पे शुरू हुई है? विशाखापट्टनम में। ठीक है, दो फेज़ में हुई थी, लेकिन जो उसका पहला फेज़ था वो विशाखापट्टनम में शुरू हुआ, जिसे कहा गया है हार्बर फेज़। तो इस बार सिम्बेक्स जो एक्सरसाइज है इसका थर्टी फर्स्ट एडिशन हुआ था। हार्बर फेज़ तो देखिए विशाखापट्टनम में हुआ, सेकंड जो था वो था इसका सी फेज़ जो हुआ कहाँ पे? बे ऑफ बंगाल में। इस एक्सरसाइज का नाम ना पहले था एक्सरसाइज लायन किंग, तो एक्सरसाइज लायन किंग के नाम से इसकी शुरुआत हुई थी 1994 में, एंड इंडियन और सिंगापुर की जो नेवी है उसके बीच होती है ये exercise SIMBEX. Next, which of the following two state have emerged at the top performance in the NITI Aayog sustainable development goal India index? तो कौन से दो राज्य हैं जो नीति आयोग के एस डी जी इंडिया इंडेक्स में शीर्ष प्रदर्शनकर्ता के रूप में उभरे हैं? टॉप पर रही हैं इसमें उत्तराखंड और केरल स्टेट। सबसे ज़्यादा जो वर्स्ट परफॉर्मर रहा, यानी बिल्कुल लास्ट पोजीशन पे जो स्टेट रहा वो कौन सा रहा है? बिहार। यूटीज़ में बात करें तो टॉप फाइव में देखिए चंडीगढ़ रहा बिल्कुल नंबर वन पोजीशन पे, तो अगर यूटीज़ में पूछे तो आप चंडीगढ़ लगाएंगे टॉप पे। Next, who won the women's single title at the Wimbledon Open 2024? So Wimbledon हमारा जो है, जो चार ग्रैंड स्लैम होते हैं उसमें से टूर्नामेंट आता है एक विम्बलडन। महिला एकल खिताब जीता है इसमें किसने? बारबोरा क्रेजिकोवा। ठीक है, और इसी के साथ मेन सिंगल भी याद रखिएगा जिसके विनर कौन है? कार्लोस एल्कराज। अगला क्वेश्चन है, in July 2024 K P Sharma Oli was sworn in as Nepal prime minister for which time? तो इस बार जो है के पी शर्मा ओली जो है चौथी बार फोर्थ टाइम जो है नेपाल के प्रधानमंत्री बने हैं। नेपाल कंट्री इंडिया की देखिए नेबरिंग कंट्री है नेपाल, कैपिटल है काठमांडू, करेंसी है नेपाली रुपी, प्रेसिडेंट है रामचंद्र पौडेल एंड यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? K P Sharma Oli. Next question है, Formula One race United States Grand Prix किसने जीती है? तो ये फॉर्मूला रेस जीती है चार्ल्स लेक्लर्क ने। Next question, who has been elected as a next chief justice of Pakistan? Pakistan के देखिए अगले मुख्य न्यायाधीश के रूप में चुने गए हैं कौन? जस्टिस याहया अफरीदी। पाकिस्तान, पाकिस्तान देश की कैपिटल है इस्लामाबाद, करेंसी है पाकिस्तानी रुपी, प्राइम मिनिस्टर हैं शहबाज शरीफ एंड प्रेसिडेंट हैं आसिफ अली जरदारी।
Next question, which of the following जिसने अभी लॉन्च किया है gear shift challenge is a part of the E fast India initiative. तो गियर गियर शिफ्ट जो चैलेंज है इसे लॉन्च किया है किसने? नीति आयोग ने। नीति आयोग जो है इसका फुल नेम है national institutional for transforming India. इसकी स्थापना हुई थी फर्स्ट ऑफ जनवरी 2015 में। नीति आयोग को याद रखेंगे प्लानिंग कमीशन की जगह पर स्टार्ट किया गया था। हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली में है। चेयरपर्सन है नरेंद्र मोदी जी, वाइस चेयरपर्सन है सुमन के बेरी एंड सीईओ हैं वी वी आर सुब्रमण्यम. अगला question, what is the rank of India in the economic freedom report 2024? So जो आर्थिक स्वतंत्रता देखिए रिपोर्ट आई है उसमें भारत का रैंक क्या है? इंडिया का इसमें रैंक क्या है? एटी फोर्थ, ठीक है। और टॉप पे बात करें तो टॉप पे जो कंट्री है वो है हांगकांग। इस रिपोर्ट को रिलीज़ किया है फ्रेजर इंस्टीट्यूट ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Kharchi Puja is an ancient festival जो एवरी ईयर कौन से स्टेट में सेलिब्रेट किया जाता है? खारची पूजा जो है ये सेलिब्रेट किया जाता है त्रिपुरा स्टेट में। ये एक एंशिएंट देखिए ट्रेडिशनल फेस्टिवल है त्रिपुरा का और जो वहाँ की रिलीजियस हेरिटेज हो गई, यानी जो वहाँ की धार्मिक विरासत और जो वहाँ का कल्चर है उसके साथ काफ़ी ज़्यादा ये कनेक्टेड है, एसोसिएटेड है। इस बार जो है इसमें एक थीम भी रखी गई थी जो कि है green is the future. Next है, which state opened its first bird gallery to promote conservation. किस राज्य ने संरक्षण को बढ़ावा देने के लिए अपनी पहली पक्षी गैलरी खोली? तो ये ओपन करी है किसने? उत्तराखंड स्टेट ने। ये जो, जो रिसर्च विंग है उत्तराखंड फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का, वहाँ पे स्टेबलाइज किया गया है उत्तराखंड की पहली बर्ड गैलरी देहरादून के nature education centre Jolly Grant में। इस गैलरी में देखिए उत्तराखंड की जो भी बर्ड्स हैं ना, उनकी हाई रेजोल्यूशन जो इमेज है, जो बिल्कुल एच डी, बिल्कुल अल्ट्रा एच डी इमेज होती हैं, वो यहाँ पे शोकेस की जाएंगी। तो जो भी विजिटर्स आएंगे ना, वो सभी बर्ड्स को देखेंगे, उनकी पूरी जो है पूरी जानकारी उनको यहाँ पे दी जाएगी, उनकी स्पीशीज़ हो गई, किस तरह से उनके फेदर्स होते हैं, हर चीज़ के बारे में जो है विजिटर्स को यहाँ पे इंफॉर्मेशन मिल पाएगी बर्ड्स के बारे में। नेक्स्ट है कि सेक्टर ने रिसेंटली किस सेक्टर को ऑनर किया गया है दादा साहेब फाल्के अवार्ड से। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मार्क करिएगा। इस बार दादा साहेब फाल्के अवार्ड दिया गया मिथुन चक्रवर्ती को। मिथुन चक्रवर्ती को ये जो अवार्ड मिला है ना फ्रेंड्स, ये मिला है देखिए उनकी जो seventieth national film award ceremony हुई थी उसी दौरान उनको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है।
अगला क्वेश्चन देखिए, to which country has Subhash Prasad Gupta appointed as India's next ambassador. तो सुभाष प्रसाद गुप्ता जो है किस कंट्री में इंडिया के अगले एम्बेसडर नियुक्त हुए? तो ये अपॉइंट हुए हैं कहाँ पे? सूरीनाम कंट्री में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country जिसने जीता है कोपा अमेरिका 2024 का टाइटल और इसमें उन्होंने हराया किसे है? देखिए कोलंबिया को। सो कोलंबिया को हराकर कोपा अमेरिका का खिताब जीता है किसने? अर्जेंटीना की टीम ने। और अर्जेंटीना का ये सिक्सटीन्थ टाइटल है Copa America. Next question, which team won world championship of legends title? किस टीम ने वर्ल्ड चैंपियनशिप ऑफ लेजेंड्स का खिताब जीता? तो फ्रेंड्स ये टाइटल जीता है इंडिया चैंपियंस ने। इंडिया चैंपियंस ने देखिए फाइनल में बीट किया था किसे? पाकिस्तान को। सिक्स टीम्स ने जो है इसमें पार्टिसिपेट किया था, England, Australia, India, Pakistan, South Africa and West Indies. Next question, a global conference on space research kicked off in which country to foster international scientific research in space? तो स्पेस में देखिए अंतर्राष्ट्रीय वैज्ञानिक अनुसंधान को बढ़ावा देने के लिए एक ग्लोबल कॉन्फ्रेंस हुई थी। ये कौन सी कंट्री में शुरू हुई थी? तो ये कॉन्फ्रेंस हुई थी कहाँ पे? साउथ कोरिया में। साउथ कोरिया की बात करते हैं तो आप देख सकते हैं मैप में लोकेशन। साउथ कोरिया की कैपिटल है सियोल, करेंसी है South Korean won and prime minister है यहाँ के हान डक्सू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country will host second Asia Pacific ministerial conference on civil aviation? तो देखिए सितंबर में ना नागरिक विमानन पर दूसरा एडिशन हुआ था एशिया प्रशांत मंत्री स्तरीय सम्मेलन का, और ये जो सेकंड एडिशन हुआ था इसको होस्ट किस कंट्री ने किया? तो इसे होस्ट किया था किसने? इस बार इंडिया ने। और जो इसके पहला एडिशन था इस कॉन्फ्रेंस का वो फरवरी ट्वेंटी ट्वेंटी टू थाउजेंड एटीन में हुआ था और इसमें कहाँ पे हुआ था? फर्स्ट कॉन्फ्रेंस हुई थी फ्रेंड्स बीजिंग में। नेक्स्ट है, रिसेंटली देखिए किसने जीता है प्रेस्टिजियस 2024 शास्त्र रामानुजन प्राइज। 2024 के शास्त्र रामानुजन पुरस्कार से सम्मानित किसे किया गया है? ये ऑनर दिया गया है अलेक्जेंडर डन। जो शास्त्र रामानुजन प्राइज़ है इसकी शुरुआत 2005 में शास्त्र यूनिवर्सिटी ने की थी तमिलनाडु में, और ये अवार्ड एनुअली दिया जाता है रामानुजन की बर्थ एनिवर्सरी के ओकेज़न पे 22 दिसंबर को। तो जो भी 32 वर्ष से कम आयु के जो मैथमेटिशियंस हैं, जो गणितज्ञ हैं, उनको दिया जाता है अवार्ड।
Next, in which city will Eastern India's first university for disabled student be opened? विकलांग छात्रों के लिए जो पूर्वी भारत का पहला विश्वविद्यालय है ये कहाँ पे खोला जाएगा? ये ओपन किया जाएगा कहाँ पे? रांची सिटी में। ये जो यूनिवर्सिटी है ना, इसमें जो डिसेबल स्टूडेंट है उनकी नीड्स के अकॉर्डिंग, जो उनकी आवश्यकता है उसी के अकॉर्डिंग जो है उनको एजुकेशन यहाँ पे दी जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, state award to teachers and head of school schemes will be launch by which state? किस राज्य ने ये शुरू की है शिक्षकों और स्कूल प्रमुखों को राज्य पुरस्कार योजना? इस योजना को हिमाचल प्रदेश ने शुरू किया है। अब ये जो योजना शुरू की गई है इसका मेन पर्पस क्या है कि स्टेट में जो टीचर्स जो भी एक्सेप्शनल सर्विस देते हैं, जो बहुत अच्छे से अपनी जो है अपने काम को निभाती हैं, उनको ऑनर करना, उनको रिकग्नाइज़ करना, क्योंकि जब किसी को सम्मान दिया जाता है एक तरीके से उनको कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ता है, वो कोशिश करते हैं हम कि हम और भी अच्छा काम करें और बाकी अदर्स भी जो है इससे मोटिवेट होती हैं। तो यही मेन, अ, जो है हिमाचल प्रदेश सरकार का मुख्य उद्देश्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेशनल नेल्सन मंडेला डे कब सेलिब्रेट किया गया है? अंतर्राष्ट्रीय नेल्सन मंडेला डे जो है फ्रेंड्स ये सेलिब्रेट किया गया है एटीन्थ ऑफ जुलाई को। एटीन जुलाई को इसलिए मनाते हैं क्योंकि इस दिन नेल्सन मंडेला जी की, अ, जो है इनका बर्थडे होता है eighteen of July. Nelson Mandela ji की बात करें, he was the black nationalist और साउथ अफ्रीका के पहले डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड ये ब्लैक प्रेसिडेंट थे। साउथ अफ्रीका के ये प्रेसिडेंट रहे थे 1994 से लेके 1999 तक। पहली बार ये दिन सेलिब्रेट किया गया था एटीन्थ ऑफ जुलाई 2010 में, जिस दिन इनकी 92 बर्थ एनिवर्सरी थी, उस दिन पहली बार ये डे सेलिब्रेट किया गया। और 2024 की थीम याद रखिएगा जो कि है it's still on our hands to combat poverty and inequity. Next है Paul Kagame re elected for fourth term as a president of which country? चौथी बार किस देश के राष्ट्रपति चुने गए हैं पॉल कागमे? तो ये चुने गए हैं रवांडा कंट्री के president. Rwanda country Africa continent पे है, कैपिटल है किगाली, करेंसी है यहाँ पे रवांडन फ्रैंक। अगला question, exercise pitch black 2024 has been conducted between which of the following two countries? Pitch black जो अभ्यास है किन दो देशों के बीच आयोजित किया गया है? तो ये अभ्यास हुआ इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच। इस एक्सरसाइज को देखिए इस बार होस्ट किया था रॉयल ऑस्ट्रेलियन एयरफोर्स ने और इसमें इंडिया के जो S U thirty M K I aircraft है उसने इसमें पार्टिसिपेट किया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरजू राणा देव किस कंट्री की फॉरेन मिनिस्टर अपॉइंट हुई हैं? Answer is Nepal. तो नेपाल देश की विदेश मंत्री कौन बनी है? आरजू राणा देउबा। नेपाल कंट्री जो है कैपिटल काठमांडू है, करेंसी है नेपालीज रुपी। अगला क्वेश्चन देखिए, who became the first Indian to be selected for the Hans von Hentig award? तो हैंस वॉन हेंटिंग पुरस्कार के लिए चयनित होने वाले पहले भारतीय कौन बनी? सो फर्स्ट इंडियन कौन बनी है, इनका नाम याद रखेंगे के चोकलिंगम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, in which country was India's first overseas Jan Aushadhi Kendra inaugurated? Bharat का पहला जो विदेशी जन औषधि केंद्र है किस देश में खोला गया है? तो ये केंद्र जो है खोला गया है कहाँ पे? मॉरिशियस कंट्री में। जन औषधि केंद्र जो ये खोले गए हैं ना, इसमें देखिए आपको बहुत ही जो भी मेडिसिन हैं बहुत रीजनेबल प्राइस में जहाँ पे लोगों को प्रोवाइड की जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which state government has launched Mukhyamantri Yuva Karya Prashikshan Yojana? इस योजना को महाराष्ट्र सरकार ने शुरू किया है, जो कि है मुख्यमंत्री युवा कार्य प्रशिक्षण योजना। इस योजना की बात करें तो इसमें देखिए प्रोवाइड किए जाएंगे वैल्यूएबल इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटीज़ और जो यंग इंडिविजुअल्स हैं उनको इसेंशियल स्किल्स से इक्विप किया जाएगा। उनको देखिए जो कॉम्पिटिटिव जॉब मार्केट है उसमें उनकी जो एम्प्लॉयबिलिटी है उसको बढ़ाना, उनकी जो रोज़गार क्षमता है उसको बढ़ाना इसका उद्देश्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who has been named sub regional representative for South Asia by the Asian Paralympic Committee? तो जो एशियाई पैरालंपिक समिति है उसने दक्षिण एशिया के लिए उप क्षेत्रीय प्रतिनिधि किसे नियुक्त किया है? Answer is Deepa Malik. Asian Paralympic जो कमेटी है इसकी फॉर्मेशन हुई थी 30 अक्टूबर 2002, हेडक्वार्टर दुबई में है, मेंबर्स है 45 एंड प्रेसिडेंट है मस्जिद राशद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक बुक है जिसका टाइटल है power within the leadership legacy of Narendra Modi ji. किसने लिखी ये बुक? तो इस बुक के ऑथर हैं doctor B doctor R Balasubramaniam. Next question, Kevin Quintal जो कि न्यूज़ में काफ़ी रहे थे अपनी अचीवमेंट के लिए, ही associated which of the following sports? तो केविन क्विंटल जो है इनका संबंध है कौन से स्पोर्ट्स से? रेसिंग से। सो, इनके बारे में जो न्यूज़ हमें याद रखनी है वो क्या है देखिए। सो, जो वर्ल्ड सुपर बाइक चैम्पियनशिप हुई उसमें भाग लेने वाले जो हैं ये पहले इंडियन राइडर बनी है केविन क्विंटल। नेक्स्ट है क्लाउडिया शीनबाम किस कंट्री की पहली फीमेल प्रेसिडेंट अपॉइंट हुई हैं? रिसेंट इन्होंने अपने पद की शपथ ली है और ये मैक्सिको की पहली महिला राष्ट्रपति बनी। मैक्सिको कंट्री जो है कैपिटल यहाँ की है मैक्सिको सिटी, करेंसी है यहाँ पे पेसो।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which film awarded the best film award in the IIFA 2024? IIFA 2024 में किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार दिया गया? तो इस बार दिया गया है एनिमल फिल्म को। अदर अवार्ड विनर्स देख लीजिए। बेस्ट एक्टर अवार्ड मिला शाहरुख खान, बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है रानी मुखर्जी को, बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला Vidhu Vinod Chopra, best supporting actor award मिला Anil Kapoor and supporting actress में अवार्ड मिला है शबाना आजमी को। Best actor in a negative role किसे मिला ये अवार्ड? बॉबी देओल। नेक्स्ट है वर्ल्ड हार्ट डे, विश्व हृदय दिवस कब सेलिब्रेट किया गया है? तो फ्रेंड्स 29 सितंबर को मनाया गया है विश्व हृदय दिवस। इस दिन की जो स्थापना है, इस दिन को देखिए एस्टेब्लिश किया था 1999 में वर्ल्ड हार्ट फेडरेशन ने, और इसकी थीम क्या है? Use heart for action. Next, in September India and which country signed a bilateral investment treaty? So Bharat और किस देश ने द्विपक्षीय निवेश संधि पर हस्ताक्षर किए? तो ये साइन हुआ है इंडिया एंड उज्बेकिस्तान के बीच। इसे जो साइन किया गया है ना, इसका मेन पर्पस क्या है कि जो भी इन्वेस्टर्स हैं उनका कॉन्फिडेंस बढ़ाने के लिए, उनका जो विश्वास है उसे बढ़ाने के लिए जो है ये ट्रीटी साइन हुई। इस ट्रीटी को इंडिया की तरफ से साइन किया है किसने? फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमण जी ने। अगला क्वेश्चन है, किस मिनिस्ट्री ने अभी लॉन्च किए हैं नेशनल रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म इनिशिएटिव? इनके नाम है पर्यटन मित्र एंड पर्यटन दीदी। तो ये जो दो राष्ट्रीय जिम्मेदार पर्यटन पहल शुरू की गई, इनको शुरू किया है मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने। इन्हें इसलिए शुरू किया गया है जो भी देखिए टूरिस्ट आते हैं उनका एक्सपीरियंस और भी अच्छा हो सके, तो लोकल एम्बेसडर के माध्यम से टूरिस्ट के एक्सपीरियंसेस को बढ़ाने के लिए इसको शुरू किया गया। अगला question, which ministry has recently launched second edition of the tobacco free youth campaign 2.0 in New Delhi? तो तंबाकू मुक्त युवा अभियान, इस अभियान का अभी दूसरा संस्करण नई दिल्ली में लॉन्च किया है ministry of health and family welfare ने। तो जो स्टेट मिनिस्टर हैं हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर के प्रताप राव गणपतराव जाधव, इन्होंने लॉन्च किया है इस कैंपेन को। Next question, which organisation has recently signed an MOU with the Aryabhatta Research Institute of Observational Sciences? तो किस संगठन ने जो है एरीज के साथ में समझौता किया है? तो नाम है भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड। ये जो एमओयू साइन हुआ है ना, इसके पीछे का पर्पस क्या है? तो जो भी स्पेस टेक्नोलॉजी है उनको बढ़ाना, स्पेशली जो है जो स्पेस सिचुएशनल अवेयरनेस है उस पर मेन फोकस करना।
अगला क्वेश्चन देखिए, who established rail Rakshak Dal in the North Western Railway zone? तो देखिए जो रेल रक्षक दल है ना, इसकी स्थापना की है किसने? इंडियन रेलवे ने। तो जो नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे जोन है वहाँ इसकी जो है स्थापना की गई है। अब ये रेल रक्षक दल क्यों स्थापित किया गया है? तो जो ट्रेन एक्सीडेंट्स होते हैं जैसे, तो रेल दुर्घटनाओं पर तुरंत रिस्पॉन्ड करना और रेस्क्यू ऑपरेशन जो होते हैं, बचाव कार्य होते हैं, उनको करना इसका उद्देश्य है। इंडियन रेलवे की स्थापना हुई थी 16 अप्रैल 1853 को। हेडक्वार्टर इसका कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। अगला क्वेश्चन देखिए, ऑक्सीजन बर्ड पार्क जिसे अमृत महोत्सव पार्क भी कहा, इसे कौन सी सिटी में इनॉग्रेट किया गया है? तो ऑक्सीजन बर्ड पार्क को इनॉग्रेट किया गया है नागपुर सिटी में। इस ऑक्सीजन बर्ड पार्क को इनॉग्रेट किया road transport minister Nitin Gadkari ने और इसको डेवलप किया किसने? National highway authority of India ने। ये जो पार्क है इसको डिज़ाइन किया गया है as a natural bird habitat के रूप में। नेक्स्ट है विच ऑफ द फॉलोइंग जिसने जीता है best heritage tourism village of 2024 award. सर्वश्रेष्ठ विरासत पर्यटन गांव का पुरस्कार जीता है एंट्रो विलेज ने। एंट्रो विलेज जो है ये लोकेटेड कहाँ पे है? मणिपुर स्टेट में ये लोकेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, international day of older persons was celebrated on which day? अंतर्राष्ट्रीय वृद्ध जन दिवस ये कब सेलिब्रेट किया गया है? तो ये दिन मनाया गया है फर्स्ट अक्टूबर को। पहली बार जो है ये दिन सेलिब्रेट किया गया था फर्स्ट अक्टूबर 1991 में। और देखिए इसकी थीम क्या है इस बार की, ageing with dignity, the importance of strengthening care and support system for older persons world wide. अगला क्वेश्चन है, what is the name of the hurricane that has caused destruction across the south eastern United State recently? उस तूफान का नाम क्या है जिसने हाल ही में दक्षिण पूर्वी संयुक्त राष्ट्र अमेरिका में तबाही मचाई है? तो उस तूफान का नाम है हरिकेन हेलेन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उदयनिधि स्टालिन जो है इनको किस स्टेट का डेप्यूटी सीएम अपॉइंट किया गया है? उदयनिधि स्टालिन जो है ये उप मुख्यमंत्री बनी है तमिलनाडु स्टेट में। Next question, RBI organised a conference on the governance of small finance bank in which city? तो आरबीआई ने किस शहर में लघु वित्त बैंकों के प्रशासन पर एक सम्मेलन आयोजित किया? ये सम्मेलन आयोजित किया गया बेंगलुरु सिटी में। जो आरबीआई के जो डेप्यूटी गवर्नर हैं एम स्वामीनाथन, उन्होंने देखिए जो डायरेक्टर्स हैं ना अदर जो भी स्मॉल फाइनेंस बैंक के, उनको एनकरेज किया To be vigilant and proactive in identify and mitigate emerging risk. जो नए नए देखिए उभरते जोखिम आ रहे हैं कि उनको आप आइडेंटिफाई करें और आप सतर्क रहें, सक्रिय रहें ताकि उनको सॉल्व किया जा सके टाइमली। तो इसलिए उन सभी डायरेक्टर्स को एनकरेज किया गया। इस कॉन्फ्रेंस की थीम थी governance in small finance banks, driving sustainable growth and stability. Next question है, the ministry of home affairs appointed IPS Nalin Prabhat. Nalin Prabhat को किस स्टेट या यूटी का अपॉइंट किया गया है डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस? तो इन्हें बनाए हैं जम्मू कश्मीर का DGP. Who has won gold medal at the World Athletics Continental Tour? तो विश्व एथलेटिक्स जो कॉन्टिनेंटल टूर हुआ उसमें देखिए स्वर्ण पदक किसने जीता है? Answer is option number A, Gulveer Singh. Gulveer Singh जो है इन्होंने मेंस की 5000 मीटर रेस में जीता है गोल्ड मेडल और एक नया नेशनल रिकॉर्ड भी इन्होंने सेट किया जिसमें इनका टाइम क्या था 13 मिनट एंड 11.82 सेकेंड्स। अगला क्वेश्चन है, who is the first Indian left arm spinner to take 300 test wickets in test cricket? Test cricket में 300 टेस्ट विकेट लेने वाले पहले भारतीय बाएं हाथ के स्पिनर कौन है? राइट आंसर रविंद्र जडेजा। अगला क्वेश्चन है, BCCI has officially open the new national cricket academy और इसका नाम रखा है बीसीसीआई सेंटर ऑफ एक्सीलेंस। तो किस शहर में बीसीसीआई ने यह अकेडमी खोली है? तो ये ओपन की है बेंगलुरु सिटी में। अब इससे फ़ायदा क्या होगा कि जो नेक्स्ट जनरेशन आ रही है, अगला जो हमारा क्रिकेट टैलेंट है उनको आगे बढ़ाना, उनको डेवलप करना, उनको सपोर्ट करना। बीसीसीआई जो है इसकी स्थापना 1928 में हुई, हेडक्वार्टर है इसका मुंबई में। Next question, who inaugurated AYUSH medical value travel summit 2024? तो आयुष चिकित्सा मूल्य यात्रा शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किसने किया? तो ये किया है प्रताप राव जाधव ने। इस देखिए समिट की थीम क्या रही? Global synergy in AYUSH, transforming health and wellness through medical value travel. अगला क्वेश्चन है, केकी एन दारूवाला जिनका अभी रिसेंटली देखिए 87 वर्ष के आयु में निधन हो गया, हु वॉज ही? कौन थे केकी एन दारूवाला? तो ये कौन थे फ्रेंड्स? पोएट थे। एक इंपॉर्टेंट अवार्ड यहाँ से याद रखिएगा, केकी एन दारूवाला जो है इन्हें 1984 में साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला था। अगला क्वेश्चन है, किस बैंक ने स्मार्ट वेल्थ एप्लीकेशन में नए अपडेट जो है लॉन्च किए हैं? स्मार्ट वेल्थ एप्लीकेशन में नए अपडेट्स लेके आए हैं H D F C bank. H D F C bank की स्थापना हुई अगस्त 1994 में, हेडक्वार्टर इसका मुंबई में है। एम डी सी ओ हैं शशिधर जगदीशन, चेयरमैन है अतानु चक्रवर्ती एंड टैगलाइन है we understand your world.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who has been appointed as a chairman of Utkarsh small finance bank? Answer है परवीन कुमार गुप्ता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who inaugurated twenty first Commonwealth Parliamentary Association zone third conference? इक्कीसवें देखिए राष्ट्रमंडल संसदीय संघ जोन जो ये सम्मेलन हुआ इसका उद्घाटन किसने किया है? तो लोकसभा के जो स्पीकर हैं ओम बिरला, उन्होंने जो है इस कॉन्फ्रेंस को इनॉग्रेट किया है। ये कॉन्फ्रेंस कहाँ हुई थी, ये क्वेश्चन भी याद रखिएगा। तो ये कॉन्फ्रेंस हुई थी आइजॉल मिजोरम में और इसकी थीम है democratic sanctity, transparency, accountability and results from democracy. ठीक है फ्रेंड्स, तो ये जो है वो इसकी क्या रही है थीम। अगला क्वेश्चन है, where was the second India sugar and bio energy conference held? दूसरा भारत शर्करा और जैव ऊर्जा सम्मेलन कहाँ हुआ? तो ये सम्मेलन हुआ है नई दिल्ली में एंड इसे इनॉग्रेट किसने किया है? प्रहलाद जोशी ने। अगला क्वेश्चन देखिए, सिकंदराबाद में आठवें भारतीय कला महोत्सव का उद्घाटन किसने किया? तो अभी आठवें भारतीय कला महोत्सव का उद्घाटन किया है प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू ने। इस महोत्सव में देखिए यहाँ पे शोकेस किए गए हैं आर्ट, कल्चर, क्राफ्ट, जो भी नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट हो गई हमारी, जैसे अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम, त्रिपुरा। तो ये जो हमारी नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट है, इनके जो कल्चर है, इनके जो क्राफ्ट हैं, उनको यहाँ शोकेस किया गया है। अगला क्वेश्चन है, who inaugurated the Bidkin industrial area in Maharashtra? तो महाराष्ट्र में बिडकिन औद्योगिक क्षेत्र का उद्घाटन किसने किया? Right answer prime minister Modi ji ने। क्वेश्चन है, two time Oscar winning actor Maggie Smith, इनका भी रिसेंटली जो है निधन हो गया है। क्वेश्चन में पूछा है how many times she was honoured with Emmy awards? तो इनको देखिए कितनी बार एमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, तो इनको चार बार मिले हैं एमी अवार्ड्स। मैगी स्मिथ जो है ना, इनका एक मेन इंपॉर्टेंट रोल रहा था हैरी पॉटर मूवी में प्रोफेसर मैकगोनागल का। ऑल्सो इनको अकेडमी अवार्ड्स भी मिला है, यानी ऑस्कर अवार्ड से भी इनको सम्मानित किया गया है और इन्हें चार बार मिले हैं एमी अवार्ड्स। अगला क्वेश्चन है, which state becomes the first state to get NITI Aayog's women's entrepreneurship platform chapter? कौन सा राज्य नीति आयोग का महिला उद्यमिता मंच अध्याय पाने वाला पहला राज्य बन गया है? तो फर्स्ट स्टेट बन गया है कौन सा? तेलंगाना। अब ये जो प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया है ना, इसका मेन पर्पस क्या है कि जो वुमेन एंटरप्रेन्योर्स आती हैं अलग-अलग सेक्टर्स में, उनको सपोर्ट करना, उनको प्रमोट करना।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड एनिमल वेलफेयर डे कब सेलिब्रेट किया गया है? तो विश्व पशु कल्याण दिवस ये मनाया गया है फ्रेंड्स फोर्थ अक्टूबर को। इस दिन को देखिए स्थापित किया गया था twenty fourth of March 1925 में animal protection activist Heinrich Zimmermann. और इसकी थीम ये इंपॉर्टेंट है, the world is their home too. अगला क्वेश्चन है, in which state did prime minister Modi ji launch Dharti Aaba tribal village development campaign? तो एक अभियान है जो कि है धरती आबा जनजातीय ग्राम विकास अभियान, और इस अभियान को शुरू किया है किसने? झारखंड सरकार ने। झारखंड जो स्टेट है देखिए यहाँ की फॉर्मेशन हुई थी 15 नवंबर 2000 को। कैपिटल है यहाँ की रांची, सीएम है हेमंत सोरेन और गवर्नर है संतोष कुमार गंगवार। अगला क्वेश्चन है, which bank introduce multi currency world travel card for international travellers? किस बैंक ने देखिए जो अंतर्राष्ट्रीय यात्री हैं उनके लिए बहुमुद्रा विश्व यात्रा कार्ड पेश किया? तो इसे इंट्रोड्यूस किया है पंजाब नेशनल बैंक ने। पीएनबी बैंक की स्थापना हुई थी नाइनटीन ऑफ मई 1894 को, हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली में है और टैगलाइन है the name you can bank upon. अगला क्वेश्चन देखिए, मेघालय हाई कोर्ट के जो है चीफ जस्टिस कौन नियुक्त हुए हैं? राइट आंसर है जस्टिस इंद्र प्रसन्ना मुखर्जी। मेघालय के बने हैं ये मुख्य न्यायाधीश मेघालय हाई कोर्ट के। Next, who has become the first women officer to take over as a director general armed forces medical service? तो जो सशस्त्र बल चिकित्सा सेवा है इसकी महानिदेशक का पदभार संभालने वाली पहली महिला अधिकारी बनी है आरती सरीन। अगला क्वेश्चन है, what is the name of the autobiography of the Brian Lara launched? तो ब्रेन लारा जो फेमस पर्सन है देखिए इनकी ऑटोबायोग्राफी का नाम क्या है? लारा दी इंग्लैंड क्रॉनिकल्स। अगला क्वेश्चन है, India won 2024 SAFF men's under 17 championship by defeating which team in the final? Winner team कौन सी है? देखो इसमें इंडिया, इंडिया तो विनर याद रखिएगा, और जो रनर अप टीम रही यानी इंडिया ने इसमें हराया किसे? बांग्लादेश को। फाइनल मैच जो था वो भूटान में खेला गया था और गोलकीपर ऑफ द टूर्नामेंट चुना गया है अहिम बाम सूरज सिंह को। इसमें इंडियन टीम के कैप्टन थे गाम गोहू माती। प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट चुना गया मोहम्मद अरबाश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, union cabinet has approved classical language status for how many languages in 2024? अभी देखिए रिसेंटली कुछ भाषाओं को शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया है। कितनी? टोटल पांच लैंग्वेज को। एंड कौन कौन सी है लैंग्वेज जिनको क्लासिकल लैंग्वेज का दर्जा मिला? Marathi, Bengali, Assamese, Pali and Prakrit.
नेक्स्ट है गौशाला विद बायो सीएनजी प्लांट, इसे इनॉग्रेट किया है प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने। अब ये जो प्लांट लगाया गया है ना, ये कौन से स्टेट में स्थित है? तो ये प्लांट लगाया गया है मध्य प्रदेश राज्य में। ये जो गौशाला with C bio CNG plant है, ये प्रोड्यूस कर सकता है three tons of natural gas per day. तो इसमें गाय के जो गोबर होता है ना, उसको सौ टन गाय के गोबर को यूज़ करके तीन टन, एक दिन में तीन टन नेचुरल गैस यहाँ से प्रोड्यूस हो सकती है। अगला question, in tennis Carlos Alcaraz won his first China Open title. तो पहला चाइना ओपन खिताब जीता है कार्लोस अल्कराज ने अपना। एंड ये किस कंट्री से हैं? तो बिलोंग करती हैं फ्रेंड्स स्पेन कंट्री से। अगला क्वेश्चन है, किस कंट्री, कौन सी कंट्री है जो 2025 में जो पहला खो खो वर्ल्ड कप होगा उसे होस्ट करेगी? सो, पहला देखिए खो खो विश्व कप की मेज़बानी करेगा भारत, इंडिया इसको होस्ट करेगा। Next question, who won the gold medal for India in the ISSF junior 25 metre pistol? तो ISSF junior 25 metre pistol में भारत के लिए स्वर्ण पदक किसने जीता है? दिव्यांशी ने। अगला क्वेश्चन देखिए, with which country has the ISRO announced collaboration on the Trishna mission for climate data? तो इसरो ने जलवायु डेटा के लिए किस कंट्री के साथ में तृष्णा मिशन पर सहयोग करने की घोषणा की? राइट आंसर इज फ्रांस. जो तृष्णा मिशन है देखिए इसका फुल नेम है thermal infrared imaging satellite for high resolution natural resource assessment. इसका मेन पर्पस क्या है इस मिशन का कि दुनिया भर का जो सरफेस टेम्परेचर है, जो सतह का तापमान है, वाटर मैनेजमेंट है, उसको मॉनिटर करना। इसको लॉन्च किया जाएगा 2025 में और जो इसकी मिशन लाइफ स्पैन होगी, इसका जो टाइम होगा वो पाँच साल का रहेगा। इसरो की बात करें, इसरो की स्थापना हुई थी 15 अगस्त 1969 को। हेडक्वार्टर इसका बेंगलुरु में है, चेयरमैन है एस सोमनाथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, according to the report of cost of living city ranking 2024, तो इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग इंडिया की कौन सी सिटी जो है सबसे एक्सपेंसिव सिटी है? भारत का सबसे महंगा शहर है वो कौन सा है? मुंबई। ये जो रिपोर्ट है cost of living city ranking की, इसे पब्लिश किया है किसने? मर्सर ने। और जो अगर हम दुनिया की बात करें वर्ल्ड लेवल पे नंबर वन पे है कौन सी? Hong Kong city. Next question, who is the author of the book? Title है the conspiracy to oust me from the presidency. तो बुक के ऑथर कौन है? गोटाबाया राजपक्षे।
अगला क्वेश्चन है, which country won ICC men's T twenty world cup 2024? तो आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप किस देश ने जीता? ये जीता है किसने? इंडिया ने। इस बार men's T twenty world cup का देखिए नाइन्थ एडिशन था जिसमें ट्वेंटी टीम्स ने भाग लिया। करंट चैंपियन रही थी इंडिया। इंडिया का ये दूसरा टाइटल है। रनर अप टीम रही कौन सी? साउथ अफ्रीका। इस बार जो है होस्ट किया था इस, इस पूरे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप को वेस्ट इंडीज और यूएस ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, on which day International Olympic Day was observed? अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस जो है ये सेलिब्रेट किया गया है ट्वेंटी थर्ड ऑफ जून को। इस दिन इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की स्थापना हुई थी 1894 में, तो इसी दिन की याद में मनाया जाता है International Olympic Day. First time celebrate हुआ था ये 1948 में and the theme is let's move and celebrate. अगला question, Telecom Regulatory Authority of India, short में इसका नाम है ट्राई। ट्राई के नई सेक्रेटरी कौन अपॉइंट हुए हैं? Answer is Atul Kumar Chaudhary. TRAI जो है इसकी स्थापना हुई थी ट्वेंटी फरवरी 1997 में। हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली एंड चेयरपर्सन है अनिल कुमार लाहोती। अगला question, which IT student Kalash Gupta won the world's biggest coding competition? Kalash Gupta जो है इन्होंने दुनिया की सबसे बड़ी जो कोडिंग प्रतियोगिता है वो जीती है और ये स्टूडेंट हैं आईआईटी दिल्ली के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Kozhikode was officially declared as India's first UNESCO city of literature. Bharat का पहला यूनेस्को साहित्य का शहर कौन सा घोषित किया गया? तो इस शहर का नाम याद रखेंगे कोझिकोड और ये लोकेटेड है केरल स्टेट में। नेक्स्ट है, Sanjana Thakur won the 2024 Commonwealth short story prize for her story. किस स्टोरी के लिए? देखिए संजना ठाकुर ने राष्ट्रमंडल लघु कथा पुरस्कार जीता। स्टोरी का नाम क्या है? ऐश्वर्या रॉय। ये जो कॉमनवेल्थ स्टोरी प्राइज़ है, इस प्राइज़ को जीतने वाली संजना ठाकुर तीसरी इंडियन है। इनसे पहले कीर्ति पांडे, कृतिका पांडे एंड पाराशर कुलकर्णी, इन्होंने जो है प्राइज़ जीता था एंड थर्ड इंडियन बनी है Sanjana Thakur. Next question, Formula One race Spanish Grand Prix किसने जीती है? तो ये टाइटल जीता है Max Verstappen. Next, which of the following city has got World Craft City tag from the World Craft Council? तो किस शहर को विश्व शिल्प परिषद से विश्व शिल्प शहर का टैग मिला है? तो ये जो सर्टिफिकेट या जो टैग मिला है ये श्रीनगर सिटी को मिला है।
अगला क्वेश्चन है, Uttar Pradesh government will establish the world first conservation and breeding centre for Asian king vultures और red headed vulture in state of state. दुनिया का ये पहला देखिए जो वल्चर्स है ना उनका संरक्षण और ब्रीडिंग सेंटर है। इसको यूपी सरकार सेटअप करेगी कौन सी सिटी में? आंसर इज महाराजगंज सिटी में। अगला question, who has launched national stop diarrhoea campaign in New Delhi? New Delhi में राष्ट्रीय डायरिया रोको अभियान का शुभारंभ किसने किया? Right answer is J P Nadda ने। नेक्स्ट है कि India's largest leopard safari has been open to public at which biological park? Bharat की सबसे बड़ी जो तेंदुआ सफारी है ये किस बायोलॉजिकल पार्क में खोली गई है? Answer Bannerghatta biological park. Next, who has been honoured with the prestigious PEN Pinter Prize 2024 for her unflinching and unswerving writings? तो जो प्रतिष्ठित पेन पिंटर पुरस्कार है इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है किसे? अरुंधति रॉय को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेशनल डॉक्टर्स डे कब सेलिब्रेट किया गया है? राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस ये मनाया गया है फ्रेंड्स फर्स्ट ऑफ जुलाई को। फर्स्ट जुलाई को इसलिए ये मनाया जाता है क्योंकि इस दिन डेथ एनिवर्सरी और बर्थ एनिवर्सरी होती है famous physician of India doctor Bidhan Chandra Roy की। डॉक्टर विधान चंद्र रॉय जो है इनका जन्म फर्स्ट ऑफ जुलाई 1888 को पटना बिहार में हुआ था। और देखिए नेशनल डॉक्टर्स डे की थीम क्या है? हीलिंग हैंड्स केयरिंग हार्ट्स। अगला है विच स्टेट गवर्नमेंट जिसने लॉन्च की है मुख्यमंत्री माझी लड़की बहन स्कीम। ये योजना शुरू किसने की है? महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने। तो महाराष्ट्र के जो डेप्यूटी सीएम और फाइनेंस मिनिस्टर हैं अजीत पवार, उन्होंने अनाउंसमेंट की थी इस स्कीम की। क्या देखिए ये स्कीम है, तो इस योजना के तहत 21 से लेके 60 साल के बीच की जो वुमेन्स हैं, जो एज, ये जो एज गैप है ना, एज, इन जो वुमेन्स हैं उनको 1500 रुपीज़ पर मंथ की फाइनेंशियल असिस्टेंट यानी उनको वित्तीय सहायता मिलेगी इस योजना के तहत। Next, which state government introduced the first witness protection scheme for justice delivery? न्याय प्रदान करने के लिए पहली गवाह संरक्षण योजना ये शुरू की है किसने? असम सरकार ने। Next, who has been awarded twelfth Vishwa Hindi Samman at Hindi Samvad event, जिसे ऑर्गेनाइज किया था इंडिया की एम्बेसी ने नेपाल में। नेपाल में ये इवेंट हुआ था देखिए हिंदी संवाद इवेंट। इस कार्यक्रम में बारहवें विश्व हिंदी सम्मान से सम्मानित किया गया है किसे? उषा ठाकुर को।
नेक्स्ट क्वेश्चन, बुक का नाम है Manoj Bajpayee the definite biography, किसने लिखी ये बुक? तो फ्रेंड्स ये बुक लिखी है, तो ये तो ये देखिए जो मनोज बाजपेयी जी के ऊपर जो ये ऑटो ये उनकी जो बायोग्राफी लिखी गई है ना, बायोग्राफी है ये, ठीक है, और ये बायोग्राफी किसने लिखी है? पीयूष पांडे इसके ऑथर हैं। अगला question, how many gold medal did India win in under 23 Asian wrestling championship? ये चैम्पियनशिप जो थी ना ये अम्मान जॉर्डन में हुई थी और इसमें इंडिया ने कितने गोल्ड मेडल जीते? टोटल मेडल्स नहीं पूछे, यहाँ पूछे हैं कितने गोल्ड मेडल जीते हैं, तो टोटल चार गोल्ड मेडल जीते। अब टोटल मेडल्स की भी बात करें तो इस चैम्पियनशिप में इंडिया ने टोटल एट मेडल्स जीते हैं, चार गोल्ड, दो जीते हैं सिल्वर और दो ही जीते हैं ब्रॉन्ज मेडल। चार गोल्ड मेडल्स जो जीते हैं उनके नाम है प्लेयर्स के अभिमन्यु, जोयंती कुमार, साहिल जगलन और Anirudh Kumar. Next question, Sujata Saunik has been appointed as the first women chief secretary of which state? Sujata Saunik जो हैं ये महाराष्ट्र राज्य की बनी पहली महिला मुख्य सचिव। सुजाता सोनिक महाराष्ट्र की बनी है फोर्टी फिफ्थ चीफ सेक्रेटरी, लेकिन महिलाओं में फर्स्ट हैं। ये 1987 बैच की आईएएस ऑफिसर हैं, कौन से कार्डर से? महाराष्ट्र कार्डर से। Next question, who has won 2024 Lyon Master chess tournament? Lyon Master शतरंज टूर्नामेंट किसने जीता? विश्वनाथन आनंद ने। अगला question, Pachthuruthu project to achieve net zero carbon target is launched by which state? तो पचथुरुथु जो परियोजना है ये शुरू की गई है केरल सरकार के द्वारा। ये जो परियोजना शुरू की गई इसका उद्देश्य क्या है? To create manmade mini forest, जो मानव निर्मित लघु वन है ये बनाना, पेड़ और जो भी देखिए नेटिव प्लांट है, जो देसी पौधे हैं उनको लगाकर जो बंजर पड़ी भूमि है, जो बैरन लैंड है, उसको हरा भरा करना इस प्रोजेक्ट का उद्देश्य है। अगला क्वेश्चन है, इंडियन एयरफोर्स और इजिप्ट की एयरफोर्स के बीच एक्सरसाइज हुई है देखिए, जो कि है होपेक्स। कौन सा एडिशन इस बार हुआ है? होपेक्स एक्सरसाइज का हुआ है इस बार फोर्थ एडिशन। इसमें इंडिया का जो राफेल जो फाइटर जेट है देखिए उसने भाग लिया, C seventeen Globemaster transport aircraft and I L seventy eight tankers, तो इन्होंने भाग लिया था होपेक्स एक्सरसाइज में। Next, which country became the first country to impose a tax on livestock farmers? पशुपालकों पर कर लगाने वाला पहला देश बन गया है कौन सा? डेनमार्क। अगला question, which state government has launched Mukhyamantri Kisan Samman Nidhi scheme? तो किस राज्य सरकार ने शुरू की मुख्यमंत्री किसान सम्मान निधि योजना?
ये योजना राजस्थान सरकार ने शुरू की है। अच्छा, ये जो योजना शुरू की गई है इसका मेन उद्देश्य है फार्मर्स को सपोर्ट करना, उनकी इनकम को बूस्ट करना, उनकी आय बढ़ाने के लिए ही इस योजना को शुरू किया गया है। तो इस योजना के तहत फार्मर्स को एक साल में दो हज़ार रुपये रिसीव होंगे। अगला है which bank has launched student Sapphiro forex card. Student Sapphiro forex card किसने लॉन्च किया? तो ये लॉन्च किया है आईसीआईसीआई बैंक ने। आईसीआईसीआई बैंक जो है देखिए फ्रेंड्स, इसकी देखिए फुल नेम है industrial credit and investment corporation of India bank. स्थापना हुई इसकी 1994 में, हेडक्वार्टर है इसका मुंबई में, एमडी सीईओ हैं संदीप बख्शी और टैगलाइन है हम है ना ख्याल आपका। अगला क्वेश्चन है India secured which rank in IMF artificial intelligence preparedness index 2024। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तैयारी सूचकांक में भारत ने कौन सा रैंक हासिल किया? तो इंडिया इसमें 72 प्लेस पे है और इसमें नंबर वन पे है Singapore country. Next question, who is the Indian women cricketer inducted into ICC hall of fame? तो आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल होने वाली भारतीय महिला क्रिकेटर बनी है कौन? Neetu David. Next question, recently अभी जेएसडब्ल्यू स्पोर्ट्स में डायरेक्टर ऑफ क्रिकेट, क्रिकेट निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? आंसर is Saurav Ganguly को। अगला क्वेश्चन है, स्कैम से बचो कैंपेन शुरू किया है गवर्नमेंट एंड किस कंपनी ने? स्कैम से बचो अभियान को शुरू किया है मेटा कंपनी ने। जो आजकल देखिए साइबर फ्रॉड्स बहुत ज़्यादा बढ़ रही हैं, जो स्कैम्स बढ़ रही हैं, उनसे निपटने के लिए जो है शुरू किया गया स्कैम से बचो कैंपेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडियन कोस्ट गार्ड के नए चीफ कौन नियुक्त किए गए हैं? भारतीय तटरक्षक बल के नए प्रमुख बने हैं S Paramesh. Indian coast guard जो है इसकी स्थापना हुई थी एटीन ऑफ अगस्त 1978 में, हेडक्वार्टर इसका है न्यू दिल्ली में। अगला question, central government has approved to develop Kaimur wildlife sanctuary as a tiger reserve, it is located in which state? तो कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य जो है ये टाइगर रिजर्व के रूप में इसको मंजूरी दे दी और ये लोकेटेड बिहार में है। ये कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य बिहार का देखिए दूसरा टाइगर रिजर्व बनेगा। बिहार में इससे पहले जो एक टाइगर रिजर्व है वो है Valmiki tiger reserve. Next, international day of rural women, अंतर्राष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस कब सेलिब्रेट किया गया? तो फ्रेंड्स ये मनाया गया है कब? 15 अक्टूबर को। एंड इसकी देखिए 2024 में इसकी थीम है rural women cultivating good food for all.
अगला question, Hindustan Aeronautics Limited has become which central enterprise to receive Maharatna status? Hindustan Aeronautics Limited Maharatna का दर्जा प्राप्त करने वाला कौन सा केंद्रीय उद्यम बन गया है? Answer is fourteenth. Hindustan Aeronautics Limited की स्थापना हुई 22 दिसंबर 1940 को। हेडक्वार्टर है बेंगलुरु में एंड चेयरमैन है डी के सुनील। अगला क्वेश्चन है 2024 Nobel Prize in Economics was awarded to Daron Acemoglu, Simon Johnson and James A Robinson for which study? तो ये तीन साइंटिस्ट के नाम याद रखिएगा क्योंकि इन्हें इकोनॉमिक्स में नोबेल प्राइज़ मिला है। यहाँ पूछा है किस अध्ययन के लिए, तो इन्हें मिला है how institutions are formed and affect prosperity. तो इसके ऊपर जो उन्होंने स्टडी की उसके लिए इनको इकोनॉमिक्स में मिला है Nobel Prize. Next question, recently India and which country signed the audio visual co production agreement in New Delhi? Bharat और किस देश के बीच में नई दिल्ली में ऑडियो विजुअल सह निर्माण समझौते पर हस्ताक्षर हुए? तो ये साइन हुए हैं इंडिया और कोलंबिया के बीच। अगला क्वेश्चन है, वर्ल्ड एनेस्थीसिया डे कब सेलिब्रेट किया गया? विश्व एनेस्थीसिया दिवस मनाया गया है 16 अक्टूबर को। 16 अक्टूबर को क्या हुआ था? तो इस दिन 1846 में पहला सक्सेसफुल डेमोन्स्ट्रेशन हुआ था डाई इथाइल ईथर एनेस्थीसिया का, तो इसलिए इस दिन को कमेमोरेट करता है ये दिन। इसकी थीम याद रखनी है जो कि है work force wellbeing. Next question है, Indranand Singh Jha passed away recently at the age of 78 years, who was he? कौन थे इंद्रानंद सिंह झा? इनका अभी रिसेंटली निधन हुआ है। ये थे former radio presenter. And the last question is, who has won 2024 ATP Shanghai Masters tennis tournament singles title? 2024 ATP Shanghai Master tennis tournament का एकल खिताब किसने जीता? ये टाइटल जीता है जेनिक सिनर ने। तो यहाँ हमारे फ्रेंड्स जो 11 मंथ्स के हमने मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस लिए थे ना, वो आपके कंप्लीट हो गए हैं। अब छोटा सा आपका एक क्विक टेस्ट ले लेते हैं जिसमें आपको दो क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिलेंगे। इनके आंसर आप लोग मुझे कमेंट करके लिखिएगा। पहला क्वेश्चन है, New Zealand defeated which country to win women's T twenty cricket world cup 2024? तो न्यूजीलैंड तो विनर रही, लेकिन न्यूजीलैंड ने किस टीम को हराया ये बताना है। साथ ही में ये बताइएगा कि इसका जो है इस बार women's T twenty world cup का कौन सा एडिशन खेला गया था।
Second question, who is the author of the book? Book का टाइटल है the conspiracy to oust me from the presidency. तो ये आपके दो क्वेश्चंस हैं, इनके आंसर आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा फ्रेंड्स। सो कंप्लीट हो गए हमारे सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। फ्रेंड्स देखिए, अगर आप हमारी कोई भी ई बुक परचेज़ करना चाहती हैं तो आप हमारी वेबसाइट को ज़रूर विजिट करें। आप गूगल पर सर्च करिएगा W W dot Ravi books P D F dot com. तो आप जब हमारी वेबसाइट ओपन करेंगे आपको सारी जितने भी ई बुक्स हैं वो हमारी वहाँ पे मिल जाएंगी। आप अपने अकॉर्डिंग जो आपको लगता है आपके एग्ज़ाम के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो आप वहाँ से इजीली परचेज़ कर सकती हैं। इसके अलावा प्ले स्टोर पे फ्रेंड्स हमारी एप्लीकेशन है, एप्लीकेशन का नाम है रवि स्टडी ऐप। इस एप्लीकेशन को आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे आपको देखिए फ्रेंड टेस्ट सीरीज़ मिलेगी, हमारे जो डेली सीए का जो हम सेशन आपको कवर कराते हैं उसकी पीडीएफ्स यहाँ पे मिल जाएंगी, जीएस नोट आपको सभी जो है वो यहाँ पे अवेलेबल मिल जाएंगे। तो उसके लिए आप हमारी एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा। तो आज का हमारा ये सेशन यहाँ पे पूरा हो गया है फ्रेंड्स। आई होप सो आज का सेशन आपका अच्छा रहा होगा। Thank you so much for watching this video.